दोस्तों अगर हम डांस रियालिटी शू की बात करें तो सबसे पहले स्टार प्लस की रियालिटी शू डांस प्लस का नाम आएगा जिसके अब तक पांच सीजन टीवी पर टेलिगास्ट हो चुके हैं इस सीजन ने हमें कई ऐसे दंदार डांसर दिया हैं जिनका कोई जवाब ही नहीं है लेकिन इन लाजवाब डांसर को देश के सामने रिप्रिजेंट करने में सबसे बड़ा हाथ होता है शू की करियोगराफर का जो कई गुना मेहनत करके इन कंटेस्टेट को विनर बनाने के मुकाम तक लेकर जाते हैं लेकिन आप इन करियोग्राफर के बारे में तो सब जानते हैं पर क्या इनके रियल लाइप पार्टनर के बारे में जानते हैं और नहीं जानते हैं ना कोई बात नहीं हमें ना आपको बताते हैं चली शुरू करते हैं टीव इंडेस्ट्री के बेस्ट करियोग्राफर में एक नाम आता है पुनीत पाथक का जो अब तक डांस पलस के कई शूज को जज कर चुके है इस बार भी ये शो में जज बन कर आये थे और अपनी टीम को काफी अच्छे से रिपर्जेंट कर रहे थे पर इस बार इनकी टीम का कोई भी वीजेता नहीं बन पाया लेकिन अगर बात करें इस मशूर करियोग्राफर की पतनी की तो आपको बता दे इन्होंने शादी नहीं किये पर इनकी एक गर्ल्फरेंड है जिसका नाम निधी मुनी सिंग है इन दोनों की मुलाकात किसी पार्टी में हुई थी जहां इन दोनों ने पहली नजर में एक दूसरे को पसंद कर लिया आपको बता दे दोनों जल्द ही शादी के बंदन में भी बंदने वाले हैं इनकी टीम ने काफी अच्छा प्रदर्शन किया और इनकी टीम में से कोई विनर नहीं बन पाया लेकिन अगर बात करें इस बेस्ट करियोग्राफर की पतनी की तो इनकी पतनी का नाम पल्लवी ब्रह्मनी है जिन से इनोंने कुछ वर्षों पहले ही शादी की थी आज इनका एक प्यारा सा बेटा भी है आपकी जानकरी के लिए बतादे इनकी पतनी प्रफेशन से एक सिंगर है अगर बात की जाए इनकी खुबसूरती की तो दिखने में बड़े खुबसूरत लगती है जैसा कि आप इनकी तस्यूरों में देख पा रहे तीव इंडस्ट्री के बहतुरीन कोरियोग्राफर है धरमेश जिन्होंने अपने टैलेंट के दम पर अपनी पहचान बनाई और पिछले पांस सीजन में इस शो में जजज बने हुए अगर बात करें इस अभनेता की पतनी की तो आपको बता दे इन्होंने शादी नहीं किये लेकिन मीडिया से बिली जानकरी के अनुसार इनके गल्फरेंड है जिसका नाम ब्रेशना खान है ब्रेशना एक बहुत अच्छी अक्ट्रेस है जो इंटरनेट की दुनिया में काफी फेमस है अकसर लोग इन्हें यूट्यूब पर देखते हैं अगर बात की जाए इनकी खुबसूरती की तो इनकी खुबसूरती देखकर हर को इनकी तारीफ करता है जैसे की इनकी तसूरू में आप देख पा रहे है बॉलोड के मल्टी टैलेंटेड करियोग्राफर एंड डिरेक्टर रेमो डिसूजा इस रियालिटी शो में बता और सूपर जज की कुर्सी सम्हालते होने जरा रहे है लेकिन अगर बात करें इनकी पतनी की तो इनकी पतनी का नाम लिजल डिसूजा है जिनसे नोंने काफी सालों पहले शादी की और आज इससे शादी से दो बच्चे भी है जिनका नाम ध्रूग डिसूजा और ग्रैवल डिसूजा है आज भी हमेशा दोनों एक दूसरे को हर सिचुएशन में सपोर्ट करते हुँ दिखते हैं आपके जानकरी के लिए बता दें इनकी पत्तनी प्रोफेशन से एक डांसर और कॉस्ट्यूम डिजाइनर है नमबर दो करिश्मा चौहान एक बहुती फीमस करिउग्राफर है डांसर करिश्मा चौहान जो नए गानों को करिउग्राफ करती है और फिर उसे अपनी टीम के साथ वीडियो बना कर सोशल मीडिया पर शेर करती है पर ये इस बार शक्ती मौन को रिप्लेस करते हुए इस शिशो की कैप्टन बन कर आई है और काफी अच्छे से अपनी टीम को बैलेंस किया है पर इनकी टीम का कोई भी प्लेयर फाइनल तक नहीं पहुँचा अगर बात करें इस बेस्ट करियोग्राफर के पती की तो बता दें कि इन्होंने शादी नहीं किये फिलाल भी सिंगल है और अपने करियर पर फोकस चालू है टीव इंडेस्ट्री के बैस्ट करियोग्राफर रागव जुआल को प्यार से किंग अफ स्लो मोशन कहते हैं हर बार की तरह इस शू को भी रागव जुआल ही प्रिजेंट कर रहे हैं और हर एक कंटेस्टंड और जजज को हसाने का काम करते हो बहुँ भी दिखता है लेकिन अगर बात कर इस दमदार कलागार की पतनी ये तो आपको पता दे इन्होंने भी शादी नहीं किये ये टीव इन्डेस्ट्री की कोरियोग्राफर शक्ति मोहन को ही अपनी गर्ल्फरेंड मानते हैं और उनसे खुब मजा करते हैं तो दूस्तों आपको इन कोरियोग्राफर में से किसके रियल लाइप पार्टनर की जोड़ी उनके साथ अच्छी लगी उनका नाम कोमेंट बक्स में बता दो और टीवी से जोड़ी और भी बात जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी गर दो